हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Welcome back to the channel. मेरा नाम है Abdul और आज की अपडेट है Indian Army की तरफ से TGC Technical Graduate Course 135th announce कर दिया है। यहाँ पे graduate as well as final year वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। कैसे और किस तरीके से आप एलिजिबल होंगे सब कुछ यहाँ पे डिस्कस करूंगा वीडियो के अंदर। सिलेक्शन प्रोसेस कैसे रहने वाला है वो भी हम यहाँ पे शेयर करेंगे। वीडियो को आप एंड तक देखना, डिटेल में यहाँ पे डिस्कस करने वाले सारी चीजें। और अगर आप पहली बार इस चैनल पर वीडियो देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस करना अगर आपको career guidance and latest job updates की वीडियोस चाहिए। इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप हमारी वीडियोस को पसंद करते हो, इन्फॉर्मेशन से हेल्प मिल जाती है तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना, उनको latest job updates के बारे में पता चलेगा एंड उनको काफी हेल्प मिल जाएगी। अगर वो कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं तो आप जानते हो कि कितनी जरूरत रहती है, तो हम वैसी भी अपडेट्स लेकर आते हैं। एंड कॉलेज स्टूडेंट्स जो अभी Final year में वो भी इसके अंदर एलिजिबल है, तो लाइक एंड शेयर जरूर से कीजिए। सबसे पहले eligibility criteria डिस्कस कर लेते हैं और यहाँ पे जुलाई 2022 जो इनका बैच है Indian Army का, उसके अंदर ये अपडेट है। सो एज लिमिट की बात करते हैं तो 20 से 27 इयर्स की इन्होंने एज लिमिट बताई है, तो एज लिमिट में आप में से बहुत सारे क्वालिफाई हो जाएंगे। यहाँ पे अगर बात करते हैं क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया की, तो Engineering की ऑलमोस्ट सारी ब्रांचेस आ चुके हैं। सबसे पहले यहाँ पे Civil की ब्रांचेस है, फिर यहाँ पे आर्किटेक्ट की है सारी ब्रांच, फिर Mechanical की है, Electrical की है, फिर कंप्यूटर साइंस की है, IT की ब्रांचेस है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, टेलीकम्युनिकेशन है, फिर एरोनॉटिकल है, फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन है, इंडस्ट्रियल है, प्रोडक्शन है, ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑटोमोबाइल, तो ये सारी ब्रांचेस वाले अप्लाई कर सकते हैं। आप में से बहुत सारे जो है GATE या पीएसयू की तैयारी कर रहे होंगे। GATE 2022 अभी बहुत ही करीब है, लेकिन GATE 2023 के बहुत सारे एस्पिरेंट्स होंगे। सो आपके लिए यहाँ पे Unacademy पे स्पेशल BTCHES है जिसके अंदर टॉप एजुकेटर्स पढ़ा रहे हैं और यहाँ पे हर फील्ड के लिए मोस्टली BTCHES आ चुके हैं। कंप्यूटर साइंस हो गया, Mechanical हो गया, Civil हो गया, Electrical, इलेक्ट्रॉनिक्स, केमिकल हो गया, IT, ये सारी ब्रांचेस के BTCHES अवेलेबल है खास 2023 के लिए। वैसे आज बहुत ही स्पेशल ऑफर है Unacademy पे, जिसमें इनके एग्जैक्टली 6 इयर्स कंप्लीट हुए हैं और इस खुशी में Unacademy प्रोवाइड कर रहा है 6 मंथ्स की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। अगर आप एक साल के लिए एनरोल करते हो तो 6 मंथ्स की आपको एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिल जाएगी, मतलब 12 मंथ्स का पे करो और वैलिडिटी 18 मंथ्स की। और साथ में यहाँ पे जो अगर आप मेरा कूपन कोड यूज करते हो तो आपको एक्स्ट्रा Discount मिल जाएगा। तो कूपन कोड तो यहाँ पे डिस्प्ले हो ही रहा है, अगर आप एनरोल करना चाहते हो तो लिंक सारे BTCHES के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। वैसे 2022 वालों के लिए इन्होंने कॉम्बैट रखी हुई है जो हर संडे होती है और इसमें भी बहुत सारे अट्रैक्टिव प्राइसेस है। कॉम्बैट कंप्लीटली फ्री है, कोई भी जाके यहाँ पे रजिस्टर कर सकता है। अनलॉक कोड पूछा जाए तो सेम यही यूज कर लेना, लिंक उसकी भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। संडे सुबह 11 बजे ये कॉम्बैट होती है। अगर आप लाइव अटेम्प्ट करते हो और रैंक आता है तो आपको यहाँ पे स्पेशल प्राइजेस भी मिल जाएंगे। वैसे BTCHES के ऑफर को मिस मत करना, ये ऑफर बहुत रेयरली आती है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जाके एनरोल कर लीजिए।
एंड कॉम्बैट में भी जरूर से रजिस्टर कर लेना। नाउ कंटिन्यू करते हैं अपडेट की तरफ। यहाँ पे अगर बात करें तो 135th कोर्स जो इनका है जुलाई से स्टार्ट होने वाला है और अभी आप अगर Final ईयर में हो तो आप रजिस्टर कर सकते हो। मान लो कि आपका जुलाई तक यहाँ पे रिजल्ट नहीं आता है, जैसे कि यहाँ पे ऐसा पॉसिबल नहीं है, तो आप इस केस में एलिजिबल नहीं होंगे, लेकिन जुलाई तक तो आराम से रिजल्ट आ जाता है। आपकी एग्जाम मई में हो जाती है, जून तक रिजल्ट दे देते हैं Final ईयर वालों को, तो आपका यहाँ पे रिजल्ट मोस्टली आ ही जाएगा एंड आप इनको ज्वाइन कर सकते हो। आपको डिग्री नहीं मिली होगी चलेगा, लेकिन रिजल्ट आ गया होना चाहिए। अगर यहाँ पे बात करें तो ये जो है 49 वीक्स की ट्रेनिंग रहेगी, उसके बाद आपको पोस्टिंग मिलेगी। लेकिन ये ट्रेनिंग के दौरान आपको 56,000 जो है स्टाइपेंड मिल जाएगा। 56,100 रहना करना वो आपको 49 वीक्स तक वहीं पे करना होगा। अगर हम यहाँ पे एक और कंडीशन की बात करें तो अनमैरिड मेल के लिए ये सिर्फ वैकेंसी है और ये Dehradun में आपकी ट्रेनिंग रहने वाली है। फीमेल यहाँ पे एलिजिबल नहीं है और अलग-अलग नोटिफिकेशन Indian Army के आते रहते हैं, तो फीमेल का अलग होता है। इसमें सिर्फ और सिर्फ मेल, वो भी अनमैरिड। अगर शादी हो गई है तो मत अप्लाई करना, वरना आप पे केस भी हो सकता है और आपको बहुत ही तगड़ा फाइन पे करना पड़ सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं किस तरीके से सिलेक्शन होगा, कंप्लीट प्रोसेस क्या है। सो, आपको यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर रजिस्टर करना होगा एंड इसकी किसी भी तरीके की फीस नहीं रहती है, तो ये बहुत अच्छी बात होती है। एप्लीकेशन जो है सिक्स दिसंबर से स्टार्ट हो चुके हैं और इसकी लास्ट डेट फोर्थ जनवरी 2022 है। बहुत ही अच्छा खासा टाइम दिया हुआ है आपको सारी चीजें जो है डिसाइड करने के लिए, अप्लाई करना है या नहीं करना है। Now very important selection process के बारे में बात कर लेते हैं। तो सिलेक्शन प्रोसेस में ये एसएसबी इंटरव्यूज रखते हैं एंड उसके बेसिस पे ही आपका यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन होगा। एसएसबी इंटरव्यूज जो है वो one of the toughest interviews में माने जाते हैं, क्योंकि ये इंटरव्यूज नहीं होते अपने आप में एक पूरा यहाँ पे एक अच्छे लेवल का एग्जाम भी मान सकते हो, क्योंकि रिटन टेस्ट भी आ जाता है, टीम हो गया, ग्रुप डिस्कशन हो गया, सारे प्रोसेस जो एक कंपनी कुछ प्रोसेस नहीं करती है वो ये करते हैं। सो एसएसबी इंटरव्यूज काफी ज्यादा डिफिकल्ट रहते हैं, लेकिन इसको experience once in a life time करना चाहिए। पहली बार अप्लाई कर रहे हो तो आपको यहाँ पे रेल फेयर जो ट्रैवलिंग अलाउंस वो भी दिया जाएगा प्रॉपर डॉक्यूमेंट सबमिट करने पे, तो ये अच्छा रहता है। काफी सारे जो है जाते हैं, सिलेक्शन कम बहुत रेयर का होता है। वैसे एसएसबी की जो ये प्रोसेस है ना, मैं इस वीडियो में नहीं बता पाऊंगा। टोटल फाइव स्टेजेस रहता है, सॉरी दो स्टेज रहता है एंड टोटल फाइव डेज होते हैं। आपको यहाँ पे अगर पूरी चीजें समझनी है तो वीडियो मैंने अलग से बनाया हुआ है, यहाँ पे अटैच कर देता हूँ, वीडियो आप देख लीजिए, आपको सारी चीजें समझ में आ जाएगी कि एसएसबी में कैसे क्या प्रोसेस इन्वॉल्व रहता है। सो, यहाँ पे ये सारी चीजें तो रहेगी। एसएसबी के लोकेशंस क्या होंगे? इलाहाबाद, भोपाल, बेंगलुरु एंड कपूरथला, ये सारे लोकेशंस रहेंगे एंड एसएसबी आपको खुद ही अलॉट करेगी। और भी बहुत सारे आपको यहाँ पे फैसिलिटीज मिल जाती है अगर आपका Indian Army में सिलेक्शन होता है। सो इनिशियली आपको यहाँ पे लेफ्टिनेंट की पोस्ट मिलेगी 56,100 बेसिक पे रहता है, फिर कैप्टन हो गया, मेजर हो गया, ऐसे आपको यहाँ पे जो है आपकी प्रमोशंस बढ़ती जाएगी थोड़े थोड़े टाइम पे, थोड़े थोड़े मतलब दो साल तीन साल ऐसे यहाँ पे बढ़ता रहता है। लेकिन इनिशियली 49 वीक्स ट्रेनिंग रहेगी, उसके बाद आपको ज्वाइनिंग करवाई जाएगी। सो ये थोड़ा डिफिकल्ट पीरियड होता है, आपको घर से दूर रहना होता है, कोई भी चीज़ अलाउड नहीं होती है। इनफैक्ट एसएसबी इंटरव्यू का जो एक्सपीरियंस होता है वो भी थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, तो इसमें आपको मजा आएगा। अगर एलिजिबल हो तो अप्लाई जरूर से करना। इसका एक क्राइटेरिया जैसा बोल सकता है, अगर आपके एकेडमिक्स स्ट्रांग है तो आपको यहाँ पे शॉर्टलिस्ट किया जा सकता है, लेकिन ऐसा बहुत बार हुआ है कि एकेडमिक्स स्ट्रांग नहीं होते हुए भी यहाँ पे शॉर्टलिस्ट नहीं हुए हैं। सो, आपको simply join Indian army dot N I C dot in उस पर जाकर रजिस्टर करना है। डिस्क्रिप्शन में मैंने जो लिंक दी वहां पे सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, उसी पेज पे notification as well as apply करने की लिंक मिल जाएगी। सो, जरूर से चेक कर लेना। एंड BTCHES की जो ऑफर है उसको मिस मत करना, आपको ऐसी ऑफर बहुत रेयरली देखने को मिलेगी। अगर आप GATE एस्पिरेंट हो, PSUs वगैरह की तैयारी कर रहे हो, वो एजुकेटर्स पढ़ा रहे हैं जो ऑलरेडी ये सारी चीजों को अच्छे से क्रैक कर चुके हैं, टॉप रैंकर्स है, तो भाई लिंक उसकी भी डिस्क्रिप्शन में मैंने दी हुई है, चेक कर लेना। इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जॉब अपडेट में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।